हमारा घर एक छोट इसे नन्ने से ग्रह पर बसा है ये ग्रह हम सब को अपनी गोद में लिये हुए घूम रहा है और इस विशाल ब्रह्मांड में जीवन की उपस्तिती का परिचे दे रहा है इस ग्रह पर अनेक जीव जन्तु है जो जिन्दा रहने के लिए कोई भी कसर बाकी नहीं रखते कुछ जीव मासा हरी होते हैं तो कुछ फूल पत्ते खाकर शाका हरी जीवन बिताते हैं पर ये सब आपस में मिल जुल के रहते हैं हम सभी प्राणी पेड पौधे जिस ग्रह पर साथ साथ रहते हैं उसे प्रिच्वी कहते हैं जानवर और मनुश्य दोनों को मिल कर रहना होगा ये याद रखना होगा कि कहीं अपने स्वार्थ के लिए ये सुन्दर जंगल नश्ट न हो जाए अरे छोड़ो ये सब बातें इसकी समझ में नहीं आएगी बहुत छोटा है अबी लगता है इस नीदा रहे आवादी और सभीता से दूर कितने मजी से सो रहा है डर किसे कहते हैं ये मासून जानता तक नहीं बड़ा होकर हमारा बेटा हमारे पज्चिन पर चलेगा और इस जंगल से दोस्ती करके प्रकृती को नश्ट होने से बचाएगा है ना लो चलते हैं इसके उठने से पहले ही जंगल से मिट्टी और जलके नमूने ले आते हैं आराम से सोना यहां हवा और पानी में कितनी ताज़की है है ना मैं अभी कुछ नहीं कह सकता पहले मुझे मिट्टी और पानी की नमूनों को जाचना होगा कि कहीं प्रदूशान का जहर यहां तक तो नहीं पहुँच गया आराम प्यूच बख्यूल अब लुक बफ़ memak अब About आदमबू, आदमबू, मुझे इंसानों से नफरत है हो रहा, मा, हमारी गाईबू उठाने जा रहे, खेली चलाओ, चल्दी तबाकी, तबाके, तबाके हाँ, हाँ, क्या है शेर खान? मनुष्य की गंध आ रही है, जाकर ढूंडो उसे पर आप मनुष्य का सिकार नहीं कर सकते यह नियम के विरुद्ध है, यह जंगल के नियम के खिलाफ है शेर खान यहां के नियम मैं बनाता हूँ, क्या समझे, जाओ समझ गया, जाता हूँ शेर खान लगता है आदमी का बच्चा है ओहो रुख भी जाओ, क्या कर रहे हो छोड़ो यह तो पागल कर देगा अब तुम घर जाओ अरे बाबा, अब यह रोना बंद भी करो ओ, तो तुम्हें यह खेल अच्छा लग रहा है जरा ठीक से, बड़े किस्मत वाले हो जो मुझ जैसे सीधे साधे अजगर के पलने पड़े अजगर न अच्छा होता है न बुरा निरबर इस पर करता है कि पेट खाली है भा ना ना भालू हमें बदना मत करो मैं जंगल के काईदे कानून जानता हूँ मेरे साथ क्या होगा अगर मैंने मनुष्यों को खाना शुरू किया यह तो मनुष्य का बच्चा है मैंने तो पहले मनुष्य को इतने करीब से कभी नहीं देखा कितना प्यारा बच्चा है सभी प्राणी बच्चपन में प्यारे लगते है बड़ा होकर यह जंगल के लिए खत्रा बन सकता है लगता है तुम ठीक कहते हो इसके माता पिता इसे ढून रहे होंगे इसे फौरन सुरक्षित जगे ले जाना चाहिए हाँ खयाल बुरा नहीं है कहा रुको कहा जा रहे हो यह अब तुम्हारा है जो करना है सो करो पर मैं अकेले क्या कर सकता हूँ मैं बगिरा को बुला कर लाता हूँ वो मनुशों के बारे में अच्छी जानकाई रखता है वादा करो तुम बगिरा को लेकर तुरंत वापिस आओगे और रास्ते में रुकोगे नहीं सोने के लिए कोशिश करूँगा आ बेचरा पैरा मुन्ना मेरा बेटा कहा चला गया मौगली क्या हुआ यह नहीं है मैं उसे यहां सोता हुआ चोड़ गई थी उसके पालने में कहा गया क्या पता शाय जंगल की तरफ चला गया हो कौन है मैं हूँ कैसे हो बगीरा क्या बात है हमें एक मनुष्य का बच्चा मिला है जंगल में जंगल में और मनुष्य का बच्चा हाँ इस वक्त वो भलू के पास है लेकिन हमें उसे फोरण जंगल के बाहर करना होगा पता नहीं क्या मुसी बता जाए, मुझे तुमारी मदद चाहिए इसलिए कि कभी मनुष्यों ने मुझे पाला था हाँ, लेकिन जंगल में तो तुम्हें सभी अपने दोस्त की दर समझते हैं ना मुझे किसी की दोस्ती की जरूरत नहीं पर सुनो बगीरा शेर खान हाँ, लगता है तुमारे उस मनुष्य के बच्चे ने गडबड शुरू कर दी है क्या करे बच्चे के माबाप को जंगल से ढून कर निकालो, कहीं उन पर शेर खान की नजर न पड़ जाए तो बच्चे को मुझे और भी काम है हम, यहां सभी कुछ एक साथ क्यों होता है इस शुर का मतलब मुसीबत शेर खान आ रहा है उठो, जागो, हमें यह से जाना होगा पर कहां गया मेरा बेटा मोगली, मोगली मोगली, कहा हो तुम ओ की दड़ क्या किया है तुम्हें मोगली के साथ जवाब दो, बोलो वो कहां है कहां है, कहां है मेरा बेटा, बोलो अना रूमा एक और जंगली जान पर इदर आ रहा है पर मोगली का क्या होगा वेना बंदुग क्या हम कुछ नहीं कर सकते वापस चलो पर मेरा बेटा रो मत, हम वापस फिर आएंगे उसे धूणने मैं वादा करता हूँ, चलो चली चलो बेंग, चली चलो शेर खान, मैंने धूण लिया उन मनोश्यों को हाँ, अब आएगा मजा कौर है अगर तुम आदमी का शिकार करोगे तो वे लोग हम पर हमला कर देंगे पगीरा और यही जंगल का नियम है कि हम जैसे जानवर मनुष्य का शिकार नहीं करेंगे, क्या तुम्हें याद नहीं भूल गए मुझे परवा नहीं जानता हूँ, फिर भी चेताओं नी देने आया था बेतर होगा कि तुम खरगोश काई शिकार करो क्या कहा तुमने शेर खान, समय मत गवाओ वरना वो लोग हाथ से निकल जाएंगे अगर तुम मुझे रोकना चाहते हो तो नीचे उत्रो बगीरा तुम्हारी मर्जी मेरे पास समय नहीं है मुझे आजगर ने चकर लिया यह आजगर है अरे डरों नहीं से ठीकी में एक जंग भी पे लिए आओ चले इस आज़ते थी यह मनुष्ट तेज क्यों नहीं दोड़ सकते हैं पगीरान नीचे उत्रो पगीरान शेर खान क्या है कहीं से एक और मनुष्ट की गंध आ रही है छोटे बच्चे की छोटे बच्चे की शेर खान नहीं दिख रहा है लगता है पीछा करना छोड़ दिया खाला तेन दुआ बच्चे लूँ नहीं अरे अरे ये तो बहुत बुरा हुआ अरे भालू तुम कहां भागे जा रहे हो तब बाकी हटो जल्दी मैं जल्दी में हूँ अच्छा अब पता चला मनुष्य का बच्चा कैसा दिखता है अच्छा योज़ देखो बच्चू अब सीदे घर चले जाओ जाओ सीदे गर जाओ सिधे गर मा, मा, मा देखो तबाकी, मैं तुम्हें मनुष्य का शिकार नहीं करने दूँगा शेर खान जाओ सिधे गर मा, मा अरे, ये तो मनुष्य का बच्चा है, ये कहां से आया लगता है बेचारा जंगल में रास्ता भूल गया है मा, मा कितना प्यारा है देखो कैसे दूद पी रहा है, बिलकुल हमारी बच्चों की तरह लगता है बेचारा भूखा है इसके तबियत तो ठीक है ये तो शेर खान की आवाज है, बच्चों को जल्दी से गुफा में ले चलो चमेली हाँ यहाँ पर एक मनुष्य का बच्चा है, मैं लेने आया हूँ ये तुम्हारा शिकार का अड़्डा नहीं, निकल जाओ यहां से ये मेरा शिकार है, मुझे दे दो नहीं मिलेगा तुम्हारी ये मजाल, तुम्हारी ये चुर्रत, मुझे वो आदमी का बच्चा दे दो नहीं मिलेगा, वो हमारे परिवार का सदस बन चुका है तुम्हारे परिवार का? चले जाओ, हमें अकेला छोड़ दो शेर खान ठीक है, मैं तुम्हें एक बार फिर चेतावनी दे रहाओ मोतीव तुम्हें इसका मजा चखाऊंगा, वो मनुष्य का बच्चा मेरा शिकार है मैं उसे नहीं छोड़ूंगा, कभी नहीं तुम्हें लगता है हम इसे पाल सकेंगे? पर तुमने तो फैसला कर लिया है चमेली, क्यों? हाँ, मैं इसे पालूंगी तो तुम इस मनुष्य के बच्चे को पालना चाहती हो? यह हमारी भी रादरी का नहीं है इसे यहां रखके हम मुसिबत में पड़ सकते हैं शेर खान इसके पीछे पड़ा है, शायद इसलिए कि इसके माबाप मर गये है क्या इस हाल में इसे अकेला छोड़ देना ठीक होगा? शेर खान मुसिबत करेगा ठीक है, इसे नदी में फेक देते हैं अपनी पंचायद से इसका फैसला करवाते हैं जैसा कि आप जानते हैं इस बच्चे को मोती और उसका परिवार तभी गोद ले सकता है जब हमारे बिरादरे के दो सदस से राजी हो जाएं लेकिन मोती और चमेली को छोड़ कर जबाब दीजे, आप सबको ये मंजूर है, बोलो मंजूर है अब क्या होगा? तो बच्चा यहां सुरक्षित है मुझे बड़ी खुशी होगी कि मेरी भी रायमान ली जाए रायमान शांती, भालू हमारा अच्छा दोस्त है वो जंगल के कानून और नियम का पालन भी करता है, हमें इसकी बाद शांती से सुननी चाहिए बहुत शुक्रिया सरपंच दोस्तों, मनुश्यक के बच्चे से हमें कोई नुकसान नहीं होगा, मैं आश्वासन देता हूँ ये बेचारा तो केवल हमारे बच्चों के साथ खेलना चाता है, आप देख सकते हैं, ना तो इसके पंजे हैं, ना तो इसके नुकेले दात हैं, आपको इससे डरने की कोई जुरुरत नहीं धन्यवाद भालू भई, मैं तो इस बच्चे के साथ से दंग रह गया, पर हमें एक और सदसी की हाँ चाहिए मैं कुछ कहूँ हाँ हाँ मैं, वैसे तो मुझे आप लोगों की बिरादरी में बोलने का हक नहीं है परन्तु जंगल के नियम के अनुसार, मैं आपको इस बच्चे के बदले में एक भैस या कोई और जानुवर देने को तयार हूँ अच्छा ठीक है बगीरा पर तुम बच्चे के साथ करोगे क्या मुझे विश्वास है कि भालू इसका पूरा ख्याल रखेगा, क्यों भालू? कौन मैं? क्या तुम्हें भैस का उपहार स्विकार है? शानते, लेकिन क्यों बगीरा? इस बच्चे के माता पिता मर चुके है क्या तुमने मारा उने? नहीं, लेकिन वो सब मेरी गलती से हुआ सुनो सब, बगीरा शेरखान को मनुष्रों का शिकार करने से रोकने की कोशिश कर रहा था तब ही वो दुरगटना हुई बगीरा, तुमने ऐसा क्यों किया? क्योंकि बगीरा नहीं चाहता था कि हम पर कोई विपत्ती आए है न बगीरा? मैंने ठीक किया बगीरा, अब तुम्हें शर्माने की कोई जुर्रत नहीं मोती जो कह रहा है, ठीक कह रहा है क्या तैह हुआ? आप लोगों को भैंस विकार है या नहीं? मैं सुन रहा हूँ, बगीरा हमारा मित्र है और इसने हमारे हित में ये कदम उठाया हम लोग बच्चे के बदले भैंस ले लेंगे किसी को अइतराज हो तो सामने आए, बोलो भाईयों अब मनुष्य का ये बच्चा इस जंगल का एक सदस्य से बन गया है पर हम इसे क्या बुलाएं? मैंने सुना था, इसके माबाप इसे मोगली कहकर पुकार रहे थे मोगली, बड़ा प्यारा नाम है मोगली, भालू और बगीरा को धन्यवाद दो मुँ प्यारा रहे